आज के इस युग में बड़े घरों में परिवार नहीं है, जहां ज्यादा पढ़ाई है वहां तमीज नहीं है, महंगी दवाई है पर सेहत नहीं है, लोगों को चंद्रमा पर जाना है पर पड़ोसी का पता नहीं है, आमदनी ज्यादा है पर सुकून नहीं है, बौद्धिक स्तर ऊंचा है पर भावना नहीं है, ज्ञान बहुत है पर अकल नहीं है, प्रेम संबंध बहुत हैं पर सच्चा प्यार नहीं है, फेसबुक के दोस्त बहुत हैं पर सच्चा दोस्त नहीं है, इंसान बहुत हैं इंसानियत नहीं है, और घड़ियां महंगी हैं पर समय नहीं है। अजीब विडंबना है, शराब की बोतल बेचने वाले बंगले खरीद लेते हैं और बोतल खरीदने वालों के घर तक बिक जाते हैं। मतलब ना हो तो लोग बोलना तो दूर, देखना भी छोड़ देते हैं। इसलिए अपेक्षा सिर्फ खुद से रखिए। इंसानियत तो तब मर जाती है जब पचास हजार कमाने वाला अधिकारी तीन सौ रुपए कमाने वाले मजदूर से रिश्वत मांगता है। श्री कृष्ण कहते हैं, बारिश में नहाना आसान तो है, लेकिन रोज नहाने के लिए हम बारिश के सहारे नहीं रह सकते। इसी प्रकार भाग्य से कभी-कभी चीज आसानी से मिल जाती है, लेकिन हमेशा भाग्य के भरोसे नहीं बैठ सकते। दो अक्षर का होता है लक, ढाई अक्षर का होता है भाग्य, तीन अक्षर का होता है नसीब, साढ़े तीन अक्षर का होता है किस्मत। पर यह सब चार अक्षर के मेहनत के आगे छोटे होते हैं। जिंदगी को आसान नहीं, बस खुद को मजबूत बनाना पड़ता है। सही समय कभी नहीं आता, बस समय को सही बनाना पड़ता है। चाणक्य ने कहा है, मूर्ख और बुद्धिमान में सिर्फ एक ही फर्क है। बुद्धिमानी की एक सीमा होती है, लेकिन मूर्खता की कोई सीमा नहीं होती। घोड़े के पीछे और पैसे वालों के आगे कभी मत चलिए, क्योंकि दोनों कभी भी लात मार सकते हैं। वह रिश्ता ही क्या जिसे निभाना पड़े, वह प्यार ही क्या जिसे जताना पड़े। प्यार तो एक खामोश एहसास है, वह एहसास ही क्या जिसे लफ्जों में बताना पड़े।
ना किसी का दिल चाहिए, ना किसी की जान चाहिए, जो मुझे समझ सके, बस ऐसा एक इंसान चाहिए। कितना प्यार करते हैं हम आपसे, कहना नहीं आता, बस इतना समझ लीजिए, आपके बिना हमें रहना नहीं आता। पुस्तक एक मूर्ख आदमी के लिए ठीक वैसी ही है जैसा एक अंधे के लिए आईना। सफलता चाहिए तो जिद्दी बनना पड़ेगा, क्योंकि जिद्दी आदमी ही इतिहास रचता है। आपकी जिद ही आपको एक दिन सफल बनाएगी। ऐसे ही शानदार वीडियो के लिए आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। आपको हमारे वीडियोज कैसे लगते हैं आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। जल्द मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।